ब्रॉडवे तो हडे विदेश जान दे सुपने अनुदेवेगा अकीकत दी उडा आने सिस्टम से चलने लगे, नॉन SDS को वीजा सक्सेस रेट जादा देने लगे, चायद उसकी प्रॉबैलिटी जब कम रहेंगी, क्योंकि कैनेडा में अब SDS में बहुत सारी कंट्रीज आ चुकी हैं, लेटन अमेरिकन कंट्रीज आ चुकी हैं, तो डेफिनिली उनका कोटा जो है, वो वहां से कहीं न कहीं, पूरा हो जाएगा आने वाले दिनों में, सो लेस प्रॉबैलिटी की कैनेडा अब यहां से वापस मुड़ेगा, तो आज की डेट में अगर हम कैनेडा वीजा फाइल लगा रहे हैं, तो हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना है, क्या रिक् SDS केस की बात करेंगे, तो उसमें आप यह समझें, क्या आज का 6 इच होना जरूरी है, तो डेफिनेटली इतनी रिक्वार्मेंट आप जरूर फिल फिल करते हूं, अगर आप non SDS केस है, non SDS केस में बच्चा क्या करता है, कि वो lower side को match करता है, क्योंकि PT के अंदर क्या होता ह है कि एक band होता है, कि एक higher side होती है, एक lower side होती है, like 42 to 50, 51 to 57 यह 8, so यह जो आप लेते हो हमेशा lower side को, 42 को, 51 को, 52 को, हम ऐसी देखेगी higher side of result, so PT के base पे अगर हमें score लेना है, तो कहीं न कहीं हमारा target, overall score 60 से अबव होना चाहिए, और minimum score भी 58 यहां उससे अबव हो, तो ही हमार जादी probability to gain visa है, और ऐसे score लेने वाले बच्चे अराम से आल्स में 6 each ले सकते हैं, तो उनको तो मेरी यह भी advice है कि भई, आप आल्स का ही 6 each बनाओ, तो जादा अच्छा है, अब आल्स का जो score है, उसमें किसी एक module में 5.5, अब इसमें 11 दुका visas दिख रहे हैं, और उसे advertisements कर रहे हैं, still बच्चों की files उसी तरह से लगा रहे हैं, तो I advise you guys, you are purely wasting your time and energy, अगर आप all 6 each नहीं बनाना चाहते हैं, यह आप नहीं बना पा रहे हो, तो Canada आपके लिए बहुत challenging होगा, refusal आने की probability बहुत ज़्यादा हाई रहेगी, so that is the first thing, second part है academic, academics की जब हम बात करेंगे, अगर आप graduate हैं, तो above 50% हैं, 2 is to 2 की आपकी degree है, second division में आप pass out हैं, तो आप safe हैं, कोई problem नहीं है, academic का इतना score sufficient है, but अगर आप 10 plus 2 हैं, then it is important कि आपके किसी भी subject में 50 से कम तो score बिलकुल भी ना हो, और अगर आपकी mark sheet, grading वाली mark sheet है, बहुत सारी CBSE की खासकर grading वाली होती हैं, तो उसमें D1, D2 जो grading है, वो ना हो, तो आप अच्छा success rate ले सकेंगे, अगर D1, D2 की grading किसी language subject में हैं, या आपके physical education जैसे subject में हैं, तो वो कहीं न कहीं skip on हो सकती हैं, बढ़ जो आपके core 3 subject रहते हैं, non medical के, commerce के, या medical students के, तो उनमें I advise you कि do not carry D1, D2, वो आपके लिए एक problem खड़ी कर सकता है, वीजा के success rate को लेके, और उसकी probability problem खड़ी करने की 90% plus है, बहुत कम वीजा आते हैं, जब आपका किसी में D1, D2 होता है, उसमें mostly problems आपको वीजा में आती हैं, और उसको recover कर पाना भी मुश्किल होता है, उसका alternative फिर यही होता है, कि आप कोई graduation कर लें, य साधा अच्छे से files लगाएं, धड़ा धड़ा फाइल लगाना, agent की add देखके file लगाना, package के चक्कर में फाइल लगाना, आपके लिए refusal खड़ी करेगा, उसके लिए एक lottery system हो सकता है, कि 100 लगाई हैं, 10 निकल जाएंगी, packages बड़े-बड़े किये हुए हैं, ambassive fees खर्चा य और थोड़ा safely अपनी applications को आगे चलाएं, नमस्कारा